हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? आई होप कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं सेक्शन ए के क्वेश्चन नंबर 14 के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा है, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। साथ ही साथ अभी तक हमें Telegram पे ज्वाइन नहीं किया, जहां पर हम डेली लाइव क्लासेस आते हैं, तो उसका लिंक आपको मिल जाता है, तो फटाफट से हमें वहां पर भी आप ज्वाइन कर लोगे। क्वेश्चन नंबर 14 क्या है? A regular pentagon is inscribed in a circle with centre O of radius 5 centimetre as shown below. What is the area of the shaded part of the circle? तो हमें किस area of shaded part of the circle ये बताना है, ठीक है। तो अगर इस क्वेश्चन में अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है ना, तो सिंपल फॉर्म में इसका जो है आंसर आप कर सकते हो। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो फिर बहुत दिक्कत होगा। देखो क्या है, हमें क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, हमें क्वेश्चन में दिया गया रेगुलर pentagon है। रेगुलर pentagon मतलब क्या होता है कि जिसका सारा, मतलब क्या बोल सकते हैं, सारा एंगल जो है वो हमें इक्वल देखने को मिलता है, ठीक है। तो क्योंकि ये रेगुलर pentagon है, मतलब ये सारे के सारे एंगल्स क्या होंगे, सेम होंगे, यानी जो एंगल्स यहाँ होगा वही एंगल्स यहाँ होगा। टोटल एंगल कितना होता है, अगर हम लोग थीटा निकालें यहाँ से तो टोटल एंगल कितना होता है, तो आप बोलोगे सर सर्कल है तो 360 होगा, और टोटल इसमें साइड्स कितने होते हैं तो 5 होते हैं, तो डिवाइडेड बाई 5 कर दोगे, है ना, डिवाइडेड बाई 5 कर दोगे तो ये कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका 72 डिग्री। कितना आ जाएगा, 72 डिग्री। यानी कि हर एक का एंगल कितना होगा, तो ये बोल देगा 72 डिग्री है। कितना हो जाएगा, दैट इज 72 डिग्री, ठीक है। ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है सर। अगर ये 72 है तो ये भी कितना होगा, 72, रेगुलर pentagon है ना, तो सारा साइड सेम होगा, है ना, सारा एंगल भी सेम होगा। चलो अच्छी बात है, अच्छी बात है। अब क्या किया जाए सर, है ना, what is the area of the shaded part of the circle. अब तुम देखकर माथा खराब कर लोगे, है ना, माथा खराब कर लोगे। क्या माथा खराब कर लोगे कि सबसे पहले बोलोगे सर इसको हम लोग यहाँ से ऐसे ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ से ज्वाइन कर लेते हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा ना, तो ये एरिया अब तो सेगमेंट हो गया सर, है ना, तो सबसे पहले सेक्टर का एरिया निकालना होगा, ट्रायंगल का एरिया माइनस करना होगा। भाई इतना लोड क्यों लेते हो तुम, इतना लोड क्यों ले रहे हो तुम? एकदम सिंपल सा तरीका इसका मैं बता रहा हूं आपको, एकदम 2 मिनट में क्वेश्चन सॉल्व होने वाला है ये। देखो क्या है, रेगुलर pentagon है। रेगुलर pentagon है मतलब सारा का सारा जितना भी एक वाला पार्ट आपको दिख रहा है, एक सेक्टर जो आपको दिखाई दे रहा है, सारा सेम रहेगा, सारा सेम रहेगा ना। हाँ सर, सारा हमें सेम देखने को मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। यानी कि जो, जो एरिया आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जो एरिया आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, वही एरिया ये होगा। बोलो होगा कि नहीं होगा? हाँ सर, ये बिल्कुल होगा। तो इस बेसिस पे अगर मैं आपसे बात करूं कि जो पार्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जो इधर शेडेड है, क्या उसी पार्ट को आप यहाँ पे शेडेड कर सकते हो? इसके नीचे आप शेडेड कर सकते हो ऐसे? आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल कर सकते हैं। तो अभी उधर वाले को भूल जाओ, इसको मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, सेड कर दिया है। उधर वाले को आप भूल जाओ कि इधर कुछ लिखा भी हुआ था इसके बगल में, है ना, उसके बगल में कुछ लिखा भी हुआ था। इस वाले पार्ट को, इस वाले पार्ट को भूल जाओगे, इस वाले पार्ट को भूल जाओगे। हमने क्या कर दिया, इसी को इधर से डिस्प्लेस करके यहाँ ला दिया है। तो क्या अब दो सेक्टर आपको दिख गया? हाँ सर, अब तो क्वेश्चन सिंपल हो गया भाई। तो अब निकाल दो ना, एरिया ऑफ shaded पार्ट पूछा था ना, तो एरिया निकाल दो। एरिया का फॉर्मूला क्या होगा? एरिया का फॉर्मूला होता है शेडेड रीजन का, that is theta by three sixty. Area of sector क्या होता है? थीटा बाय थ्री सिक्सटी क्या, इंटू पाई आर स्क्वायर. और इसी टाइप का कितना देखने को मिल रहा है? दो देखने को मिल रहा है, तो इंटू कर दोगे क्या, टू, टू है ना। थीटा कितना है, सेवेंटी टू है, तो सेवेंटी टू डिवाइडेड बाई कितना, three sixty, three sixty into pi, pi के टर्म में ही आंसर है तो पाई को पाई छोड़ दो। आर का वैल्यू कितना है, आर का वैल्यू फाइव है, फाइव का स्क्वायर करोगे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। फाइव का स्क्वायर करोगे कितना हो जाएगा बताओ, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। चलो ठीक है, इससे ये कैंसिल करोगे कितने टाइम्स में, फाइव टाइम्स में। फाइव से इसको कैंसिल करोगे फाइव टाइम्स में, फाइव टू जा टेन, टेन पाई क्या, टेन पाई क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया आपने निकाला है। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा बताओ, option number D, option number D is the right answer of this question. क्या सिंपल सा क्वेश्चन था, हलवा सा क्वेश्चन था, बट तुम लोग अगर थोड़ा सा भी गलती कर दोगे इस क्वेश्चन में तो तुम्हारा नंबर जो है एकदम उड़ जाएगा, है ना, उड़ू बाबा की तरह उड़ जाएगा। ठीक है, तो तुम्हें लगेगा कि बहुत हार्ड है, लेकिन कुछ हार्ड नहीं है भाई, कुछ हार्ड नहीं है। तुम्हें क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना है। अगर क्वेश्चन तुम ढंग से पढ़ लिए ना तो उसके बाद सॉल्यूशन जो है सारे क्वेश्चंस का एकदम सिंपल हो जाएगा। ठीक है, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे।